दोस्तों जब हम छोटे होते हैं तो हमें नई नई चीजे खरीदने और करने का बहुत मन करता है। इसलिए दिन बर हम ये सोचते हैं कि काश मेरे पास इतना पैसा होता कि वे चौकलेट की पूरी दुकान खरीद लेता या फिर अपने कमरे को खिलोनों से भर देता। पर दोस्तों इस दुनिया में हर बच्चे को इस तरह के सपने देखने की जरूरत नहीं है क्योंकि कुछ बच्चे वाकई में चांदी के चमच के साथ पैदा होते हैं जिनकी जंदगी में हर वो चीज पहले सही मौजूद होती है जिसका नॉर्मल बच्चे दिन राच सपना तो आईए आपको दुनिया के कुछ ऐसे ही अमीर जादों से मिलवा देते हैं जिनकी जंदगी वाकई में गजजब की है दोस्तों सबसे पहले आप साथ साल के प्रिंस जियॉर्ज से मिलिए प्रिंस विलियम और कैथरीन के सबसे बड़े बेटे जियॉर्ज की पॉपुलैरिटी का अंदाजा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि ये जिस ब्राइन के कपड़े पहनते हैं उस ब्राइन के कपड़े मारकेट में आते ही बिग जाते हैं लोग इने इतना ज्यादा पसंद करते हैं कि एक जलक देखने के लिए लोग कैमरा लिए घंटों खड़े रहते हैं जिसका अंदाजा आपको इन तस्वीरों से लग गया होगा वैसे तो इंगलेंड की रॉयल फैमिली के पास कितना पैसा है इसका अंदाजा लगा पाना हमारे और आपके बस की बात नहीं है लेकिन ये बात तो पक्की है कि अकेले जियॉर्ज के पास अर्बों की दौलत है जिसे अगर ये पूरी जिंदगी भी खर्च करेंगे तब भी खत्म नहीं होगी राशिद बलहासा अमीर बच्चों की बात हो और दुबई के इस रईज़ादे का नाम ना आए ऐसा तो हो ही नहीं सकता राशिद बलहासा के फादर दुबई के कंस्रुक्शन मैगनेट हैं और बहुत बड़ी कंपनी चलाते हैं जिना सिर्फ दुबई में बलकि पूरी दुनिया में फेमस हैं जिस वज़ा से इनके पास अर्बों की दौलत है और अपने पिता की अर्बों की दौलत तो लुटाने में राशिद रती भर भी देर नहीं करते तब ही तो महंगी गाड़ी उसे लेकर महंगी घड़ी यहां तक की जूते हर एक चीज़ इनके पास है और अगर आपको हमारी बात पर यकीन नहीं हो रहा है तो इनके सोशल मीडिया हैंडल पर जाकर आप इनकी रॉयल लाइफस्टाइल का नमूना देख सकते हैं जहां यह अपनी अमीरी से हर किसी को हैरान करने में लगे रहते हैं दोस्तो जब Forbes ने YouTube के हाइस पेड क्रियेटर का नाम लोगों के सामने रखा तो हर कोई हैरान हो गया क्योंकि यह कोई बहुत बड़ा आर्टेस नहीं बलकि यह चोटा सा बच्चा है जो YouTube पर Ryan Toys Review नाम का चानल चलाता है और इस चानल से इसके इंकम करोडों की है जहें यह ना सिर्फ YouTube आड से पैसे कमाता है बलकि इसकी हर वीडियो पर brand sponsorship भी होती है जिसकी वज़ा से यह अच्छी खासे इंकम करता है और इस चोटी से उम्र में सिर्फ toy review करके अच्छे अच्छे यूट्यूबर्स को पीछे छोड़ चुका है बच्चों पर Ryan का इतना influence है कि यह जिसकी भी toy का review अपने चैनल पर करता है वो market में आता ही बिग जाते है अब आप मुरको के इस प्रिंस से मिलिए किंग मुहम्मद और प्रिंसे लाला सल्मा के सबसे बड़े बेटे प्रिंस मौले हसन है जिनकी उम्रे इस समय मातर 16 साल है लेकिन इनकी popularity किसी बड़े celebrity से कम नहीं है और इनकी सबसे बड़ी वज़ा इनका royal attitude है दोस्तों इस बच्चे के पास वैसे तो सारी आशो अराम की चीज़े मौजूद है लेकिन इसका interest अपने पिता की तरह ही कोट पेंट पहन कर अपने लोगों के लिए एक नए अकल लाने में है ना कि महंगे महंगे जूते और कपड़े खरीद कर खुद को अमीर दिखाने में क्योंकि अगर अमीरी की बात की जाए तो इनकी personal दौलत में ही अर्बो रुपए मौजूद है पर उसका एक पैसा भी आलतुफालतों की खरीद में नहीं खर्च करते हैं जो इनकी अच्छी सोच को दर्शाता है तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही उमीदा आपको वीडियो काफी पसंद आई होगी अगर हाँ तो इसे तरह की शांदार वीडियोस को लगातार देखते रहने के लिए चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लीजे दर्निवाद